एक आई सालो आफिवान कैसे हैं आप लोग कंप्यूटर का क्लास डेवलप डिस्कस करते हैं तीन अगस्त 2020 है और तीन अगस्त के इस कंप्यूटर सेशन में आप लोगों का वेलकम हैं हम जीमेल पर बात कर रहे हैं चलिए देखते हैं कुछ नया आप लोगों को बताया तो है जीमेल में कैसे कैसे आप नेविगेट करेंगे उसके बाद आज मैं आप लोगों को कि बताती हूं थोड़ा सा कि और क्या ज़रूरी है जीमेल पढ़ने से सीखने से पहले तो हमने यहां पर कंप्यूटर खोला और हमने लिखा यहां पर पहले रन डाइलोग खोल लिया है विंडो आर से और यहां पर करेंगे लिखेंगे www.gmail.com एंटर किया एंटर करने के वाद जिस लास्ट प्रावजर पिस से हम जब भी प्रावजिंग कर रहे थे वही प्रावजर यहां अक्टिब हो गया है और जीमेल खोल गया यहां पर हमारे चूज़े नदर अकाउंट आया है यहां पर एड़ अकाउंट भी आ सकता था पर यहां पर यह भी आ सकता था गूगल अकाउंट गूगल दिखाता तो हमें उसे जीमेल या गूगल अकाउंट पर एंटर करना पड़ता फिर एड़ अकाउंट यह चूज़े नदर अकाउंट का अप्शन आता ठीक है तो फिलाल मैं यहां पर मुझे मिला है चूज़े बेटन पर मैंने एंटर कर दिया यह मेरी में इडिक फुल गई है अब ज़रूरी यह है कि अगर में फूल टाइम एकसिसिबिलेटी चाहती हूं तो does control home करके बटन basic HTML उससे मुझे करना है किभा टन basic HTML अभी वैनस पर enter कर दिया हों एंटर करने के बाद तक मैंने कि निटब टैप से आपको बता था करके जीमेल का जो है इंटरफेस हैं वो देख लीजए यह सब बता चुकी हूं आपको ठीक है एक इमेल पढ़के देखते हैं आपको मैं कम से कम 50 मैं कम से कम 10-20 इमेल तो पढ़ना बताऊंगी ही फिर उसके बाद दूसरी दूसरी चीज़ों पर चलते रहेंगे ठीक है तो यहाँ पर मैंने एमेल पढ़ने से पहले मैं आपको साइन आउट करना बताती हूं आज चाहिए पहले पर पूरा नविगेट कर लिया चेक कर लिया क्या क्या था है डाउन एरो से चेक कर लिए क्या क्या है डाउन एरो से ज्यादा सक्सेस नहीं है पैपसी चेक करें जोज में है तो हेडिंग वाइस भी चेक कर सकते हैं डाउन एरो से भी चेक कर सकते हैं टैप से भी कर सकते हैं जोज यूज कर रहे हैं अब हम साइन आउट पर एंटर किया हो यह शर्थ है तभी आप एंटर कर लेंगे तभी आप accessibility के साथ काम कर पाएंगे फिर आप control हां करें तैप से अपको sign out पर जाना ऑर एंटर करやってना तैब से sign out पर जाना है एंटर कर देना यह पहला तरीका है दूसरा तरीका यह है sign out का यहां पर एक लिस्ट लेनी पड़ती है जिसको हम element list और link list के नाम से जानते हैं किसके element list और link list के नाम से जानते हैं उसकी command जोज और nvd दोनों में होती है insert f7 insert f7 करें और insert f7 प्रेस करें पर बोलेगा जोज बोलेगा link list डायलोग और nvd बोलेगा element list डायलोग आपको S स्टेंडर्ड फिर सेंटिंग पर करेंगे स्विच्ट टू स्टेंडर्ड फिर स्करेंगे साइन आउट तो साइन आउट पर आपको एंटर कर देना है क्या कर देना है साइन आउट पर आपको एंटर कर देना है तो यहां कंट्रूल हों करके टैप टैप से साइन आउट पर एंटर कर सकते हैं लेकिन बटक बटन बेसिक HTML बटन बेसिक HTML पर आपने पहले से एंटर करके रखा हो जब जीमेल खोला हो तब एक्सेसिबिल्टी के साथ काम करेंगे दूसरा तरीका यह है कि आप एलिमेंट लिस्ट लेंगे एलिमेंट लेने के बाद इन साइट F7 से और आप प्रीज वेट और फिर आपका अगर बहुत सारे अकाउंट पढ़ें तो फिर से चूज एन अकाउंट को अप्शन आजाएगा नजी तो एड़ आपको सिर्फ साइण आउट हो जाएगा तो यह साइण आउट करना जरूरी था इसको साइण आउट नहीं करेंगे तो यह ज अकाउंट कहाएगा चूजएन अकाउंट में कैसे चूज करेंगे गूगल फुल जाए वहां पर पर गूगल आपका दिखाएगा क्या आपने काऊंसा यूज किया था जीमेंट खनाएगा तो तो पर पासवड डाल कर आप अपको एक बार उन तो आप से खूलेंगे से चि कि साइन आउट करना जरूर तो आपको मैंने खोलना और साइन आउट करना और कैसे अधो लेंगे तवाम दिद बता ही दो एक लिए पर हम लोग सीखेंगे email chapter email reading पैले मिलते हैं तैंक यू